बहुजन समाज पार्टी समाप्त नहीं हुई। आज भी बहुजन समाज पार्टी देश की तीसरे नंबर की पार्टी है। लोगों को ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश में हमारा एक ही आमदार आया इसलिए समाप्त हुई, ऐसी बात नहीं साथियों। आज भी उत्तर प्रदेश में हमारे जो विधानसभा हुई, विधानसभा में हमने डेढ़ डेढ़ करोड़ एक करोड़ पचास लाख वोट प्राप्त किए। जानकारी इसलिए ये दिन मनाया जाता है कि इस देश में स्वतंत्रता के बाद भी जिस तरह से बहुजन समाज का विकास होना था, बहुजन समाज की रोटी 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 घर मकान जो भी सच मिलना था, गरीब जो है वो थोड़ा अमीर होना था, इस देश में ऐसी कोई आर्थिक नीति नहीं बनाई गई कि जिससे बाबा साहब ने भी कहा था कि जब तक के तुम्हारे हाथ में राजकीय सत्ता नहीं आती तब तक के तुम्हारा विकास नहीं हो सकता, तुम्हारा डेवलपमेंट नहीं हो सकता। आज इस देश में बेरोजगारी, महंगाई ये ज्वलंत मुद्दे हैं, पर इस पर बात नहीं हो रही है और मस्जिद और मंदिर पे बातचीत होती है साथियों। तो ये लोग
साथियों जय भीम, मैं हूँ पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं The Think. इस वक्त हम भीमनगर ग्राउंड गोंदिया में हैं और जैसा कि आप जानते हैं तारीख आज की है 15 जनवरी और आज ही के दिन बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती जी इनका जन्मदिवस है और इनके ही सड़सठवें जयंती के उपलक्ष्य पर बहुजन समाज पार्टी गोंदिया के माध्यम से यहाँ पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। और सबसे पहले आज पूरा दिन भर काफ़ी सारे कार्यक्रमों कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी के तमाम कार्यकर्ता और पदाधिकारी लोग बाइक रैली यहाँ से निकालने वाले हैं और इसका आगमन यहाँ से, इसकी शुरुआत यहाँ से हो चुकी है और तमाम बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता पदाधिकारी यहाँ पर उपस्थित है। पूछेंगे आज के किस बहुजन समाज पार्टी के जिस प्रकार राष्ट्रीय अध्यक्ष इनके आज का जन्म दिवस है, इसको लेकर उनका क्या मानना है, किस प्रकार आज का आयोजन है और ख़ास तौर पर बहन जी के इस जन्म दिवस को किस प्रकार वो मना रहे हैं। सर क्या नाम है आपका और बताइए।
दिनेश सिंह गेडाम, मैं गोंदिया जिला का अध्यक्ष हूँ। आज यहाँ हम गोंदिया जिला बहुजन समाज पार्टी के द्वारा बहन मायावती इनका सैंतीसवां सिक्सटी सेवनवा जन्मदिवस जनकल्याणकारी दिन के उपलक्ष्य में मनाने जा रहे हैं साथियों। साथियों, विगत कई सालों से आप लोगों ने कांग्रेस की, भारतीय जनता पार्टी की सरकार देखे, पर इन सरकारों से बहुजन समाज का बदलाव नहीं हुआ। इसलिए आज का दिन हम यहाँ मनाने जा रहे हैं कि सामाजिक परिवर्तन इस देश में आना चाहिए। ये लोग जो है वो बदलाव ला नहीं सकते। बहुजन समाज पार्टी इस देश में सामाजिक परिवर्तन ला सकती है राजकीय आंदोलन सफल करने के बाद। आज इस ग्राउंड पर सबसे पहले हमने स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किए। सहयोग ग्रुप द्वारा यहाँ डॉक्टर लोग आए और डॉक्टर लोगों ने यहाँ के जो लोग थे जिनकी बीमारी थी उन लोगों को चेकअप का कैंप यहाँ शुरू हुआ। बाद में ठीक दो बजे सामाजिक परिवर्तन की रैली शुरू हो गई। रैली के द्वारा हम संदेश देना चाहते हैं कि इस देश में जिनकी भी सरकारें हैं वो सरकार तुम्हारा बहुजन समाज का विकास नहीं कर सकती, ये बदलाव नहीं ला सकती। बाबा साहब ने भी कहा था कि जब तक के तुम्हारे हाथ में राजकीय सत्ता नहीं आती तब तक के तुम्हारा विकास नहीं हो सकता, तुम्हारा डेवलपमेंट नहीं हो सकता। आज इस देश में बेरोजगारी, महंगाई ये ज्वलंत मुद्दे हैं, पर इस पर बात नहीं हो रही है और मस्जिद और मंदिर पे बातचीत होती है साथियों। तो ये लोग जो असली मुद्दे हैं वो भटकाने के लिए अलग-अलग का काम करते हैं, अलग-अलग का प्रचार करते टीवी वाले, मीडिया वाले। ये सब बदलाव लाना चाहते हैं हम, और ये बदलाव आज के दिन हम संकल्प करना चाहते हैं कि ऐसा बदलाव आ जाए और इस देश में बहुजनों की सत्ता प्राप्त हो। तो अभी
अच्छा, ये बताइए कि बहुजन समाज पार्टी जन कल्याणकारी दिवस क्यों मना क्यों मनाती है बहन जी के जन्म दिवस?
जन कल्याणकारी इसलिए ये दिन मनाया जाता है कि इस देश में स्वतंत्रता के बाद भी जिस तरह से बहुजन समाज का विकास होना था, बहुजन समाज की रोटी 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 घर मकान जो भी सच मिलना था, गरीब जो है वो थोड़ा अमीर होना था। इस देश में ऐसी कोई आर्थिक नीति नहीं बनाई गई कि जिससे गरीब आदमी थोड़ा अमीर हो जाए, इसके विपरीत नीति बनाई गई कि जो गरीब है वो गरीबत है और जो अमीर है वो अमीर है। तो ये जो बहुजन समाज के लोग हैं ये ऊपर उठने के लिए इन लोगों की परिस्थिति दुरुस्त हो जाए, ये थोड़ा इनका स्वाभिमान से ये ज़िंदगी जी सके, इसलिए साथियों ये जन कल्याणकारी दिन हम आयोजित करते हैं।
सामाजिक परिवर्तन की बात बहुजन समाज पार्टी लगातार कहती है, क्या मायने इसके सामाजिक परिवर्तन आवश्यक क्यों लगता है आपको इस देश के अंदर?
सामाजिक परिवर्तन इस देश में इसलिए आवश्यक रखता है, लगता है कि ये देश में जो जाति व्यवस्था है वो जाति व्यवस्था प्रबल होने के कारण कोई एक जात दूसरी जात इन इनमें जाना आना नहीं होता सही ढंग से, इसलिए सामाजिक परिवर्तन आवश्यक है।
जी, तो अभी आज का क्या क्या कार्यक्रम है? अभी बाइक रैली तो हो गई है।
आज बाइक रैली अभी निकल निकल चुकी है। इसके बाद में शाम को छः बजे सुप्रसिद्ध गायक जो यवतमाल से आए हैं वो मनोज राजा, इनका प्रबोधन का कार्यक्रम है यहाँ आयोजित किया गया। वो प्रबोधन के बाद में या बीच में केक कटिंग का कार्यक्रम होगा। बहन मायावती इनके बर्थडे के अवसर पर हम केक कटिंग का कार्यक्रम करेंगे। और बाद में यहाँ जो गरीब विद्यार्थी है, जो पढ़ने वाले जो पढ़ नहीं सकते, उन लोगों को हम किताबें पेन बांटेंगे। जो गरीब है, जो ठंडी के कारण अपनी ज़िंदगी अच्छी नहीं कर सकते, ऐसे गरीब लोगों को हम ब्लैंकेट सप्लाई करेंगे और फिर ये संगीतमय कार्यक्रम द्वारा इस कार्यक्रम की जो है सांगता करेंगे।
अभी हाल ही में बहन जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की अपने जन्मदिन के अवसर पर, कई सवालों मीडिया ने उनसे पूछे, वो सवाल फिर से मैं दोहराना चाहता हूँ। उनको कहा गया कि बहुजन समाज पार्टी एक तरीके से ख़त्म हो चुकी है, बहुजन समाज पार्टी अभी कहीं देश के अंदर में दिख नहीं रही है। तो काफ़ी सारे सवालों का जवाब भी बहन जी ने दिया है। आप जिलाध्यक्ष होने के नाते क्या कहेंगे इस सवाल पर?
बहुजन समाज पार्टी समाप्त नहीं हुई, आज भी बहुजन समाज पार्टी देश की तीसरे नंबर की पार्टी है। लोगों को ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश में हमारा एक ही आमदार आया इसलिए समाप्त हुई, ऐसी बात नहीं साथियों। आज भी उत्तर प्रदेश में हमारे जो विधानसभा हुई, विधानसभा में हमने डेढ़ डेढ़ करोड़ एक करोड़ पचास लाख वोट प्राप्त किए। आज ही हमारा वोट ऑफ परसेंटेज वो तेरह परसेंट बारह परसेंट वहाँ जैसे का वैसा है। मीडिया के कारण थोड़ा आगे पीछे हो गया, लेकिन बहुजन समाज पार्टी समाप्त नहीं हुई। अगर जय भीम लेके हम हमारी जो पार्टी है बहुजन समाज पार्टी है, इस बहुजन समाज पार्टी के आज भी दस खासदार है, राज्यसभा में हमारे खासदार है, विभिन्न जो राज्य है वो राज्य में हमारे आमदार है। महाराष्ट्र की बात ली जाए तो महाराष्ट्र में आमदार खासदार नहीं आया, पर गोंदिया से अगर चालू की जाए तो यहाँ भी हमारे छः पार्षद थे। कुड़वा में जाकर देखो वहाँ भी हमारे पार्षद थे, नागपुर में हमारे पार्षद है, ऐसे आगे आगे बढ़ता गए तो वर्धा में हमारे पार्षद है, औरंगाबाद में हमारे पार्षद है, अहमदनगर में हमारे पार्षद है, ऐसे आगे आगे बढ़ते गए तो धुले तक भी जाओगे तो बहुजन समाज पार्टी के पार्षद और सभापति मिलते हैं साथियों। इसलिए बहुजन समाज पार्टी समाप्त नहीं हुई और कभी समाप्त नहीं हुई, क्योंकि ये बहुजनों का आंदोलन है।
अच्छा, क्या लगता है आपको कि आने वाले भविष्य में बहुजनों की क्या राजनीति की बहुजन समाज पार्टी किस तरीके से सत्ता में आ सकती है या नहीं आ सकती?
बहुजन समाज की जो राजनीति है ये सफल राजनीति है। आज नहीं कल तो सत्ता में आएंगी, क्योंकि महापुरुषों ने जो बात कही वो बात सफल होती है, तो आज नहीं कल, कल नहीं परसों बहुजनों की राजनीति सफल होंगी। क्योंकि माननीय और कांशीराम जी ने कहा था कि इक्कीसवीं इक्कीसवीं शताब्दी तुम्हारी है और बहुजनों की बारी है, तो इक्कीसवीं जो शताब्दी अभी चालू है, इस शताब्दी में हम लोग इस देश के राजा बनेंगे, वैसा हम विचार किए हैं।
तो जैसा कि आपने यहाँ पर देखा कि बहुजन समाज पार्टी के गोंदिया के माध्यम से, गोंदिया जिला के माध्यम से यहाँ पर जो सामाजिक परिवर्तन की जो रैली है वो रैली यहाँ से शुरू हो चुकी है, जो बाइक रैली है जो पूरे गोंदिया का भ्रमण करेगी और उसके बाद में शाम में भी जो संगीतमय प्रबोधन का कार्यक्रम रखा गया है। तो इस तरीके से जो बहुजन समाज पार्टी के तमाम नेता कार्यकर्ता है ये अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष का बहन मायावती जी इनका जन्मदिवस मना रहे हैं। आप किस प्रकार बहन मायावती जी का जन्मदिवस मना रहे हैं या फिर किस प्रकार आप जन कल्याणकारी को जन जन कल्याणकारी दिवस को देखते हैं, कमेंट बॉक्स में आपकी प्रतिक्रिया जरूर बताएं। और The Think के माध्यम से भी आज बहन मायावती जी इनके दीर्घ आयु की कामना करते हैं, हम भी उन्हें अपनी मंगल कामनाएं देते हैं। बने रहे The Think के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।